तो welcome to inclusive study centre. इस वीडियो में मैं आपके सामने upsc apfc की जो प्रिपरेशन है उसकी स्ट्रेटजी के बारे में डिस्कस करूंगा, क्योंकि लास्ट टाइम चला हुआ है, दो जुलाई को आपका पेपर होने वाला है। इसके बारे में, इसके साथ साथ कितनी एक्सपेक्टेड कट ऑफ जा सकती है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। अगर आपको मेरा इनिशिएटिव अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें। गाइस हम सबसे पहले बात कर लेते हैं मेरे जो वो चला हुआ है इसके बारे में, जिसमें हम आपको पचास रुपये में प्रोवाइड करा रहे हैं, नोट टेस्ट प्रोवाइड करा रहे हैं। इसके साथ साथ एक हज़ार M C Q solve accounting के और पाँच सौ से ज़्यादा सॉल्व आपको एम सी क्यू हम प्रोवाइड करा रहे हैं इंडस्ट्रियल रिलेशन और लेबर लॉ के। आपको पता है कि इस समय जब सिविल सर्विस का पेपर हुआ था तो उसने पूरी तरीके से पैटर्न को चेंज कर दिया था, और यही वजह है कि इस बार इस चीज़ की संभावना बहुत ज़्यादा है कि इस बार जो स्पेशल सब्जेक्ट है अकाउंटिंग इंडस्ट्रियल रिलेशन से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाएं दो हज़ार सत्रह की तरह। दो हज़ार सत्रह में जब अकाउंटिंग और इंडस्ट्रियल रिलेशन से बत्तीस क्वेश्चन पूछे थे और दो हज़ार इक्कीस का जब पेपर हुआ था तो अठारह क्वेश्चन पूछे थे। तो कहने का मतलब ये है कि आप अकाउंटिंग इंडस्ट्रियल रिलेशन के बिना आप इस पेपर को पास करने की जो संभावना है बहुत कम है। और अभी भी टाइम बचा हुआ है, ऐसा नहीं कि टाइम नहीं बचा हुआ है। अगर आपने थोड़ा बहुत भी अकाउंटिंग कर लिया है तो आप, और नहीं भी किया है तो उसको एक फ्लो के तरीके से कर जाओगे तो बहुत आपके लिए आसान हो जाएगा। एक हज़ार क्वेश्चन है जो सिलेबस वाइज टॉपिक वाइज दे रखे हैं। इसके साथ साथ आपको जो M C Q industrial relation और लेबर लॉ के वो इस तरीके से फ्रेगमेंट है, जैसे मान लो मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट है उसके बारे में थोड़ी थ्योरी है, फिर अठारह बीस क्वेश्चन दे रखे हैं आपको एम सी क्यू फॉर्म में सॉल्व। इसी तरीके से जो दूसरे एक्ट है उसके बारे में दे रख, दे रखा है, तो इस तरीके से दे रखा है। तो आप इसको अगर चाहिए तो मेरे पचास रुपये में बहुत स्मॉल अमाउंट है, आप इस पर कॉल कर सकते हो और हमसे ले सकते हो। इसके साथ साथ अगर आप हमसे बात करना चाहते हो, जुड़ना चाहते हो, तो ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है Inclusive Study Center, इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हो। और यहाँ पर आप बायो में जाके ये मेरा लिंक है, आप मुझसे टेलीग्राम पर बात कर सकते हो और हमसे जो कोर्स वगैरह है उसके बारे में ले सकते हो। अब गाइस हम बात करते हैं स्ट्रेटजी के बारे में। स्ट्रेटजी यही है, सिंपल है, क्योंकि आपको पता है पिछली बार चौहत्तर के आसपास का कट ऑफ गई थी। तो आप, क्योंकि यूपीएससी ने पैटर्न को पूरी तरीके से बदल दिया है, आपने देखा है दो तीन साल में बहुत टफ पेपर आने लगा है। तो यूपीएससी का पैटर्न यही है कि पचास परसेंट से ज़्यादा कट ऑफ नहीं जानी चाहिए। पहले कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाती थी। अब पिछली बार जब पेपर आया था वो बीस क्वेश्चन करंट अफेयर के आए थे और जो स्पेशल सब्जेक्ट था मैंने आपको बता दिया अठारह से बत्तीस क्वेश्चन आए थे। पिछली बार अठारह क्वेश्चन आए थे, उससे पहले बत्तीस क्वेश्चन आए थे। और इंग्लिश में बीस क्वेश्चन आए थे ये दोनों बार ही बीस बीस क्वेश्चन आए हैं और मैथ रीजनिंग में भी पंद्रह क्वेश्चन आए हैं दोनों बार। और साइंस एंड कंप्यूटर्स की हम बात करें तो लगभग पन, दस पन, दस प्लस क्वेश्चन आते हैं, लगभग कभी पंद्रह आते हैं, कभी बीस आते हैं, इस तरीके से आते हैं, लेकिन दस बारह क्वेश्चन तो कम से कम आपके आते ही आते हैं। तो अब हम बात करते हैं आपको किस तरीके से स्ट्रेटजी रखनी है। देखो एक सिंपल स्ट्रेटजी रखो, बीस क्वेश्चन करंट अफेयर के आएंगे और बीस में से अगर आप थोड़ी भी हार्ड वर्क कर लोगे, ज़्यादा हार्ड वर्क नहीं, थोड़ी आप एफर्ट लगा लोगे तो पंद्रह प्लस क्वेश्चन आप आराम से सही कर जाओगे। इसके साथ साथ अकाउंटिंग और इंडस्ट्रियल रिलेशन में आपको थोड़ा पढ़ना पड़ेगा। अगर आपने थोड़ा बहुत कॉन्फिडेंस आपको नहीं आ रहा है तो मेरा जो आपको मैंने बताया है इसको आप ले सकते हो। तो ये सिर्फ और सिर्फ पचास रुपये में है, आपको यहाँ से कॉन्फिडेंस आपका आ जाएगा। इसके साथ साथ अब हम बात करते हैं इंग्लिश की। इंग्लिश आपको पता है कि बहुत आसान आती है, epfo में टफ नहीं आता है। इसमें पांच क्वेश्चन एंटोनिम के आते हैं, पांच सिनोनिम के आते हैं। कहने का मतलब ये कि बहुत आसान आसान आते हैं, फिल इन the blank आते हैं, उसको आप आराम से कर सकते हो। बस थोड़ी सी ग्रामर की बात है, जिनको ग्रामर अच्छी होती है वो पांच क्वेश्चन कॉमन एरर के कर लेते हैं। कहने का मतलब ये है कि अगर आप इंग्लिश आपने ज़्यादा भी नहीं पढ़ा क्योंकि आप ग्रेजुएट हैं और आपने कहीं ना कहीं प्रिपरेशन कर रखी है, तो आप आराम से इसमें पंद्रह प्लस क्वेश्चन तो मिनिमम कर भी सकते हैं। मैं ये और जो लोग एसएससी वगैरह की तैयारी करते हैं वो लोग तो आराम से इसमें बीस के बीस क्वेश्चन करके ही आएंगे। बात करते हैं मैथ और रीजनिंग की। मैथ और रीजनिंग से पंद्रह क्वेश्चन आते हैं, जिनकी मैथ और रीजनिंग इतनी अच्छी नहीं है तो कम से कम दस क्वेश्चन तो वो कर ही देंगे, क्योंकि यूपीएससी इस लेवल के कोई इस तरीके से क्वेश्चन को फ्रेगमेंट करता ही करता है। और नहीं तो सात आठ क्वेश्चन तो आप आराम से कर ही दोगे। ये आपके ऊपर है कि इंग्लिश आपकी अच्छी है तो बीस आप कर लेना और हिंदी मैथ और रीजनिंग अच्छी है तो आप पंद्रह के पंद्रह कर लेना। बात करते हैं साइंस एंड कंप्यूटर की। साइंस एंड कंप्यूटर थोड़ा सा इस तरह साइंस इस समय कम समय बचा हुआ है, आपके पास लूसेंट आप कर लो और कंप्यूटर के लिए कोई भी आप पीडीएफ वगैरह पढ़ लेना। अगर आपको पास पीडीएफ अवेलेबल नहीं है तो मेरे जो टेलीग्राम ग्रुप है वहाँ से जाके आप मुझसे पीडीएफ वगैरह ले सकते हो। तो इस तरीके से हमें टोटल इनको हम ऐड करें तो ये टोटल क्वेश्चन बनते हैं एटी थ्री, एक सौ बीस में से। इसमें हमने ना तो पॉलिटी के लिए हैं, पॉलिटी के दस से बारह क्वेश्चन आते हैं, कभी-कभी थोड़ा कम भी आते हैं, लेकिन सात आठ ज़्यादा आते ही आते हैं इसमें। और यहाँ तक बात है हिस्ट्री की, हिस्ट्री से अठारह से बीस क्वेश्चन आते हैं, उसमें से ज़्यादा भी नहीं तो आप आराम से आधे से क्वेश्चन सॉल्व कर ही दोगे। पॉलिटी के आपके सात आठ क्वेश्चन सही हो तो ये मान लेना आप कम से कम बीस क्वेश्चन आपके वहाँ सही हो जाएंगे। अगर यहाँ थोड़ा बहुत भी आपसे ऊपर नीचे हो रहा है ना तो आप वो चीज़ें वहाँ पर आ, भरपाई कर सकते हो। लेकिन ध्यान रखना अकाउंटिंग और इंडस्ट्रियल रिलेशन के बिना इस पेपर को पार करना बड़ा ही मुश्किल है और उसके लिए मैंने आपको स्ट्रेटजी बता दी है। गाइस ये मेरी तरफ से आपके लिए एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो था। जहाँ तक बात है कट ऑफ की, कट ऑफ साठ परसेंट से कम जाएगी सर, पचपन परसेंट के आसपास कर जाने की उम्मीद है और थोड़ी कम जाएगी कट ऑफ, क्योंकि पेपर का पैटर्न टफ आ रहा है। और ये यूपीएससी ने बता दिया है कि पिछले दो साल से वो रोल नंबर लेट दे रहा है एडमिट कार्ड, तो पेपर का पैटर्न बहुत बढ़ रहा है। यही epfo में भी देखने को मिला है, पेपर का जो एडमिट कार्ड था वो लेट आया था और जो पेपर था पैटर्न उसका बहुत टफ देखने को मिला था। तो ये गाइस मेरी तरफ से आपके लिए स्मॉल इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। किसी भी प्रकार की आपको कोई क्वेरी है तो मेरे जो टेलीग्राम ग्रुप है आप यहाँ से जुड़कर हमसे वो हमसे बात कर सकते हो। धन्यवाद गाइज, नमस्कार।